नमस्कार दोस्तों आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है टेकरड़ और धिंदी में तो दोस्तों आज के वीडियो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपने इंडराइड को कैसे अपडेट कर सकते हैं अगर आपका मवाइल रूटेड है तो तो जैसा कभी देख सेते है मेरा डिवाइस यह जो है लिनुवो 5K5 है यह लॉलिपॉप वर्जन में 5.1.1 और इसे मैंने रूट किया है तो रूट करने के बाद अगर आप चाहते हैं अपने नए एंडराइड वर्जन ओर्यों में अपडेट करना तो इसके लिए आपको सबसे पहले फ्लेसी 5 अपको इंस्टॉल करना पड़ेगा अपने एंडराइड में उसके बाद आप उसे ओपन करें तो आपको रूट का परमीशन मोंग गया उसके बाद आप जो है यहाँ पे अपना जो रूट का परमीशन दें उसके बाद यहाँ पर आपको रिकावरी को जो है इसमें फ्लेस करना है recovery को install करना है आपके अपने Android phone में तो recovery को install करने के बाद आप बिना computer के अपने मुवाइल में औरियो के version को install कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं चूज कर रहा हूँ recovery file को जो कि मैंने अपने मुवाइल के लिए मैंने download किया है recovery file को तो यह download वाला folder में है तो यह देखेते हैं यह recovery जो है मेरा TWRP तो इसी मैं जो उस पर किलिक करके मैं यूप कर रहा हूँ तो यहाँ पर आपको जो है कुछ time लेगा कुछ second लगेगा यहाँ पर successful flash होने में तो यह देखेते हैं यह flash is complete हो चुकी है recovery का तो यहाँ पर आपको आएगा option कि आप अपने मुवाइल को recovery में बूट करना चाहते हैं तो मैं तो यहाँ पर बूट करना चाहता हूँ मैंने अपना फोटो जो था बैक अप मैंने सब कुछ ले लिया अपने memory card में तो आप यहाँ पर अपडेट करने जा रहा हूँ अपने मुवाइल को तो यहाँ पर रिबूट किया उसके बाद रिबूट करने के बाद मेरा recovery में जो है अपने पुराने वाले सिस्टम में इजली तरीके से फिर से वापीस आ सकते हैं तो बैक अप अलग कंपलीट वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आप देखना चाहते हैं तो वहां से देख सकते हैं तो यार अब यह मेरा backup जो है अब तो हो ही चुका है यहां पर देख से बैक अप कंपलीट तो बैक अप लेने के बाद यहां से आपको बैक करना है और बैक करने के बाद आपको वाइप पे किलिक करना पड़ेगा तो हर रिकवरी में वाइप का उप्सन होता है तो आपको वाइप पे किलिक करने के तो अब यहां से जो है आपको फिर से बैक करना है और बैक करने के बाद आपको इंस्टब करने का एक उप्सेन मिलेगा तो इंस्टॉल पर क्लिक करें और यहां पना is the memory card or internal इसे आप अपने अपट इंस्टॉल करनी है तो मैंने इंस्टॉल करनी है। अपने और उपडेट फाइल इसे आपको जो है यह जीफ फाइल में है। इसे आपको क्लिक करके swipe to flash कर दिनी है तो देखते मैंने बस select किया और swipe to flash मैंने कर दिया तो अब यह जो है installing के process में आ चुका है तो यह installing होने में आपको 4-5 मिनट लग जाएगा मैं थोड़ा सा skip कर दे दा हूँ ताकि आपको वेडियो लंबी ना लगे और यू फाइल installed successful हो चुका है तो यहां से आपको reboot पे click करनी है और reboot करने के बाद आपका mobile जो है on होगा और on होने के बाद इस वार आपका boot animation जो on होते वक्त आपका पहले animation दिखता था वो सब change हो जाएगा यह latest आपने oreo version को install कर लिया इसलिए यहां पर आपको time लगेगा तो पूरा boot होने में आपको 4-5 minute या 8 minute लग सकता है maximum तो यह देखते हैं यह complete oreo install हो चुकी है इस Lenovo 5K5 में जो की अभी यह lollipop version में था तो यार इस तरह से जो है कि आप अपने किसी भी पुराने फोन को जो है नए वर्जन में अपडेट कर सकते हैं तो अपडेट करने काद आपका device जो है फास्ट होगा एक नया interface look design आपको देखने को मिलेगा कुछ download link आपको description मिल जागा और आप मुझे comment बताइए तो आगर जो आपने अभी तेक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है subscribe करके घंटा दबा दिजी अगली वीडियो के